बिहार में चुनावी महौल के बीच सारी पाटियां अपने जातिगर्थ फॉर्मूले को सेट करके जनता के बीच में ये संदेश देने का काम कर रही हैं कि वो सबके हैं इसके साथ ही हर जाति के वैसे निता पर भी फोकस किया जा रहा है जिनका अतीत अपराज से जुड़ा हुआ है लेकिन आगे चल कर वो राजनीती के नदी में गोते लगा कर निकलते हैं और फिर वो महनायक बन जाते हैं लेकिन जनता ने कई बार ऐसे निताओं को सबक दिखाने का भी काम किया है ADR की रिपोर्ट की माने तो बिहार में 16 में विधान सभाचुनाओं में 136 विधायक यानी की कुल 57 प्रतिशत विधायकों के उपर अपराधिक मामले दर्ज हैं इनमें से 49 पर छोटे मोटे मामले दर्ज हैं तो वहीं 11 पर हत्या के आरोब भी लगे हैं इन दागी नेताओं में अभी जो सबसे दादा चर्चाओं में नाम है उनमें से एक काली पांडे है काली पांडे 1984 में गोपालगन से चुनावी मैदान में उतरे तो बड़े बड़े नेताओं की सासे फुलने लगी उस समय काली पांडे ने निर्दलिय प्रत्याशी के तौर पर लोगसभा का चुनाव लड़ा और वो संसत पहुँचे लेकिन 2020 के चुनाव में काली पांडे कॉंग्रस के टिकट पर कोपालगन जिले के कुचाय कोट विधान सभा से चुनाव लड़ रहे हैं बता दे कि साल 2019 के लोगसभा चुनाव में मिली हार के बार राज़त ने सुरेंद्र यादव को बेलागन विधान सभा सीट से अपना प्रत्याशी बनाया है सुरेंद्र यादव वरतमान में विधायक हैं वही महाराजगन के पूर्व सांसत प्रभुनाद सिंग के अभी हजारी बाग जेल में बंध होने के कारण उन्होंने अपनी राजनीतिक विरासत का बोच अपने बेटे रंधीर सिंग के कंदो पर डाल दिया है बातमोकामा सेट की करेतो यहां से अनन्द सिंग, डानापूर से रितलाल यादव, महनार से रामा सिंग की पत्नी, वीना सिंग, नवादा से राजबलव यादव की पत्नी, वीभा देवी, संदेश से अरुन यादव की पत्नी, कीरन देवी, और सहरसा से आनन्द मोहन की प पत्र भरने वाले 30 फिस्दी प्रत्याशियों पर अपराधिक मामले दर्ज हैं जिसमें सबसे जादा 10 अपराधिक मामले वाले प्रत्याशी गया जिले से हैं पटना जिले की मुकामा सीट पर 50 फिस्दी प्रत्याशियों पर अपराधिक मामले दर्ज हैं वहीं हाई प्रोफाइल सीट दिनारा में 19 में से 9 प्रत्याशियों पर मुकदमा दर्ज है दागियों और उनके परिवार को टिकट देने के सवाल पर ADR की राज समनवयक राजीव कुमार का कहना है कि राजनीटी के अपराधिकरन पर सुप्रीम कोट के हस्तशेप के बाद उमीद जागी थी कि इस तरह के मामलों में कमी आएगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ और दागी जन नितिक दल भी चरित्रवान, गुनवान और जनता के प्रती समर्पित प्रत्याशियों के बजाए जिताओ उमिदवार ढूंड रहे हैं खैर अब चुनाओ में महज कुछ दिन का समय बच गया है ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि इस बार के चुनाओ में जनता श्रेत्र के प्रती समर्पित उमिदवारों को चुनती है या एक बार फिर से बाहुबलियों का दबदबा कायम होता है इस वीडियो पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स में लिकर जरूर बताएं इसके साथी बिहार चुनाओ से जुड़े इस तरह के और इन्फोर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए हमारे चानल रजजेट प्लस को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो आप हमारे फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और फॉलो करें